नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. आप सभी का Rcn News Today चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है, वही जानकारी दी जा रही है जो पूर्णतः सही और सटीक होती है। आज है 20 November, आप देख रहे हैं दैनिक समाचार। बात करेंगे टॉप न्यूज के बारे में। यूपी ट्रिपल एस सी पीईटी 2022 को लेकर बड़ी अपडेट है। पीईटी 2022 के अंतर्गत आपको बड़ी संख्या में भर्ती देखने को मिलेगी, यानी कि 15,000 के करीब भर्तियों का विज्ञापन आपको देखने को मिल सकता है पेट 2022 के अंतर्गत। पेट परिणाम को लेकर बड़ी अपडेट है। अधिकारी ने जो बयान दिया है उस पर बात करेंगे। विद्यालय की परीक्षाएं, विश्वविद्यालय की परीक्षाओं को लेकर बड़ी अपडेट है। शिक्षक भर्ती को लेकर बड़ी अपडेट है, जिसका मामला कोर्ट में विचाराधीन है। आधार को लेकर बड़ी अपडेट है। अग्निवीर भर्ती को लेकर बड़ी अपडेट है। जूनियर शिक्षक भर्ती को बड़ी अपडेट है। साथ साथ मैं आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी दूंगा Dream team को लेकर। आज न्यूजीलैंड वर्सेज इंडिया का मैच है, कौन जीतेगा और कौन प्लेयर सबसे अच्छा पॉइंट दे सकता है, क्योंकि ड्रीम इलेवन पर ज़्यादातर लोग टीम लगाते हैं। जिसको जानकारी हो वही टीम लगाए। अगर आपको दो सौ रुपये एक्स्ट्रा चाहिए, अगर आप चाहते हैं कि दो सौ रुपये आपको मिल जाए फ्री में टीम लगाने के लिए, तो टेलीग्राम पर लिंक दिया हूँ, उस लिंक पर क्लिक करके आप कूपन कोड का यूज़ करके दो सौ रुपये एक्स्ट्रा पा सकते हैं और मैच खेल सकते हैं। लेकिन वित्तीय जोखिम की संभावना होती है, अपने रिस्क पर खेलें, साथ साथ आपको जानकारी हो तभी खेलें। और मेरे द्वारा जीता गया है या नहीं, मैं खुद जीता हूँ या नहीं, इसका साक्ष्य भी दूंगा। इसलिए आप वीडियो को पूरा देखने का प्रयास करिएगा, समझने का प्रयास करिएगा। उससे पहले आपसे के लिए महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट job की तैयारी कर रहे हैं, लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं, आपका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, कई भर्ती परीक्षाओं में आप बैठ चुके हैं, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे जैसी परीक्षाएं बार बार देते हैं, तो मैं आपको बताना चाहता हूं, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपके पास पूंजी नहीं है, आपको पैसा नहीं है, किसी अच्छे कोचिंग संस्थान में एडमिशन करा लें, या आपका सपना sarkari Naukri का है और सपना पूरा नहीं हो रहा है स्टडी नोट्स के अभाव में, तो मैं आपको बताना चाहता हूं, कम पैसे में बेहतर तैयारी। दो सौ सत्तर रुपये में आप एक साल तैयारी कर पाएंगे। तिरालीस हज़ार प्लस मॉक टेस्ट आपको देखने को मिलेगा, चौदह हज़ार प्लस प्रीवियस ईयर का पेपर देखने को मिलेगा, बारह भाषाओं में देखने को मिलेगा। अब तक बीस लाख स्टूडेंट इसे परचेज कर चुके हैं और एक लाख से ज़्यादा की नौकरी लग चुकी है। दो सौ सत्तर रुपये में आप एक भर्ती परीक्षा नहीं, दो भर्ती परीक्षा नहीं, सौ भर्ती परीक्षा नहीं, दो सौ भर्ती परीक्षा नहीं, पूरे छः सौ भर्ती परीक्षाओं की तैयारी एक साल कर सकते हैं। ऑफर सीमित समय के लिए है। बचत की लहर ऑफर चल रहा है जो कि बीस से बाईस November तक रहेगा। आप जाकर अभी इसे परचेज कर लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूं। परचेज करने के साथ साथ आपको RCN कूपन कोड का यूज़ करना पड़ेगा, तभी आपको डिस्काउंट मिलेगा, नहीं तो आपको यह तीन सौ निन्यानवे रुपये मिलेगा। अब RCN कूपन कोड का यूज़ करते हैं तो दो सौ सत्तर रुपये में ही आपको एक साल तैयारी करने का मौका मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ऑफर सीमित समय के लिए, जाकर अभी इसे परचेज कर लें।
पहली खबर के बारे में बात करेंगे। पहली खबर UP triple S C PET दो हज़ार बाईस को लेकर है। आपके जहन में एक सवाल होगा कि UP triple S C PET दो हज़ार बाईस के अंतर्गत कौन कौन सी भर्तियाँ आएंगी, कितने पदों पर आएंगी। जो मेरे द्वारा कल आपको बताया गया था वही आज के समाचार पत्र में छपा हुआ है। मेरे द्वारा विस्तार से आपको जानकारी दी गई थी, उतना विस्तार से समाचार पत्र के माध्यम से आपको सूचित नहीं किया गया है। पहले मैं आपको साक्ष्य दिखाऊंगा कि मेरे द्वारा कल आपको क्या बताया गया था। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यही थंबनेल है। यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ कि 2023 की खुशखबरी, 100% गारंटी, प्राथमिक शिक्षक भर्ती 2023, वीडियो की नई भर्ती, लैब टेक्नीशियन की भर्ती, रोडवेज में बम्पर भर्ती, समाज कल्याण पीडब्ल्यूडी स्वास्थ्य विभाग में बम्पर भर्ती। यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा 19 November 2022 को मेरे द्वारा यह वीडियो पब्लिश किया गया था। अब मैं आपको साक्ष्य दिखाता हूँ समाचार पत्र में क्या आया हुआ है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज के समाचार पत्र में बताया गया कि नए साल में पीईटी 2022 वालों के लिए बम्पर भर्तियां। पीईटी परिणाम दिसंबर या जनवरी 2023 में जारी करने की तैयारी चल रही है। प्रदेश में समूह गा की रिक्तियों का तैयार हो रहा है ब्यौरा। अब परिणाम को लेकर भी चैनल के माध्यम से बहुत पहले आपको सूचित किया गया था कि परिणाम कब आएगा। दोस्तों, मैं आपसे बताना चाहता हूं, हर एक जानकारी सबसे पहले सही और सटीक देता हूं। वैसे परिणाम 15 जनवरी के बाद जारी करने की अभी तैयारी है, आगे अपडेट मिलेगा तो ज़रूर दूंगा। मैं आपको बताना चाहता हूँ, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास विभिन्न विभागों के समूह का रिक्त पदों का प्रस्ताव पहुँच रहे हैं। इन प्रस्तावों का भी मिलान कराया जा रहा है, खामियों को विभागवार दूर कराए जा रहे हैं, जिससे पीटी परिणाम आने के बाद विज्ञापन निकालने का दौर शुरू करा दिया जाए। आयोग को अभी तक विभिन्न विभागों से पंद्रह हजार के आसपास रिक्तियों का प्रस्ताव मिल चुके हैं। इन्हें श्रेणीवार मिलान कराया जा रहा है। उदाहरण के लिए समकक्ष योग्यता वाले पदों को एक किया जा रहा है, जिससे इसके आधार पर विज्ञापन निकालने, अ, निकालते हुए आवेदन लिया जा सके। मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, परिणाम के स्कैनिंग का कार्य शुरू हो गया। कुछ लोग कह रहे थे भैया जब आपत्ति नहीं ली गई तो परिणाम कैसे तैयार हो रहा है, तो मैं आपको बता दूं, जो बताता हूं वही सही होता है। आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, आप साफ-साफ लिखा हुआ है कि स्कैनिंग का काम शुरू है। पीटी 2022 परिणाम देने के लिए काम किया जा रहा है। दिसंबर तक परिणाम या जनवरी तक परिणाम आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर साफ साफ देखिए लिखा हुआ है, आ, दिसंबर के दूसरे हफ्ते में परिणाम तैयार कर लिया जाएगा। उसके बाद जो है दूसरे हफ्ता तक स्क्रीनिंग हो जाएगा, उसके बाद परिणाम तैयार होगा। दिसंबर के आखिरी या जनवरी के पहले सप्ताह में परिणाम जारी करने की तैयारी चल रही है। मैं आपको बता दूं, पंद्रह दिसंबर के आस, पंद्रह जनवरी के आसपास या पंद्रह जनवरी के बाद ही परिणाम आएगा। तो जो भी जानकारी मैं आपको देता हूं सही और सटीक देता हूं। साक्ष्य भी मेरे द्वारा दिखाया गया। पहले जो वीडियो अपलोड किया हूं परिणाम को लेकर उसे देख लीजिए, आपको जानकारी मिल जाएगी। ज़्यादा कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है। अब आपके जहन में एक सवाल होगा कि कौन-कौन सी भर्तियां आएंगी। वीडियो भर्ती आएगी, लैब टेक्नीशियन की भर्ती आएगी, एक्सरे टेक्नीशियन की भर्ती आ सकती है, और भी भर्ती आएंगे, समाज कल्याण, पीडब्ल्यूडी इत्यादि। तो आप लोग तैयारी करेंगे तभी आपका कल्याण होगा, अन्यथा कल्याण होने वाला नहीं है। केवल आप वीडियो देखते हैं, बातों को सुनते नहीं हैं, समझते नहीं हैं, वीडियो को शेयर नहीं करते हैं, ग्रुपों में लोगों को जोड़ते नहीं हैं। भैया सही सटीक जानकारी अगर आपको चाहिए, भ्रमित नहीं होना है तो इस चैनल से आप जुड़ सकते हैं। खबर इलाहाबाद विश्वविद्यालय की है। स्नातक के पांच पाठ्यक्रमों का नया कटाफ जारी कर दिया गया है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने शनिवार को बीए, बीएससी बी का बीएफए पाठ्यक्रम का नया कटाफ जारी कर दिया है। इन पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए पंजीकरण 20 नवंबर की सुबह साढ़े छः बजे से 21 नवंबर की सुबह साढ़े ग्यारह बजे तक चलेंगे। काउंसलिंग व अलॉटमेंट 21 नवंबर की सुबह साढ़े ग्यारह बजे से शाम पाँच बजे तक होगा। तो आप लोग कटाफ देख सकते हैं। अनारक्षित वर्ग का बीएससी होम साइंस का गया सतासी, ओबीसी का उनचास, एससी एसटी ईडब्ल्यूएस श्रेणी के सभी अभ्यर्थी बुलाए गए हैं। बीए में अनारक्षित श्रेणी का कटाफ पाँच सौ निन्यानवे अंक निर्धारित किया गया है। बीकॉम में आरक्षित श्रेणी का चार सौ चौवन अंक निर्धारित किया गया है। ओबीसी का चार सौ पच्चीस अंक, ईडब्ल्यूएस का चार सौ सत्ताईस, एससी का दो सौ सत्तर, एसटी का कटाफ तिहत्तर निर्धारित किया गया है। अगली अपडेट है शिक्षक भर्ती को लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। मैं आपको बताना चाहता हूं कि परिषदीय उच्च प्राथमिक स्कूलों के लिए ग्यारह जुलाई दो हज़ार तेरह को शुरू हुई विज्ञान व गणित विषय के उनतीस हज़ार तीन सौ चौंतीस सहायक अध्यापकों की भर्ती को लेकर विवाद बना हुआ है। इस मामले की सुनवाई के बाद सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक शिक्षा सचिव को हलफनामा दाखिल करने को कहा है। तेईस मार्च दो हज़ार सत्रह के बाद इस भर्ती में शामिल किसी भी अभ्यर्थी को नियुक्ति पत्र जारी नहीं किया गया किया गया या नहीं। यदि किसी को नियुक्ति पत्र जारी किया गया है तो उसका विवरण, उसका कारण भी स्पष्ट कराया जाए। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, हलफनामा चार सप्ताह में दाखिल करने को कहा गया है। अगली सुनवाई जब होगी तो मैं आपको बताऊंगा। वैसे लंबित इस मामले की सुनवाई अब जनवरी माह में प्रस्तावित की गई है। नर्सिंग के परसेंटाइल को लेकर नर्सिंग के परसेंटाइल को घटा दिया गया है। मैं आपको बताना चाहता हूं दो हज़ार बाईस तेईस के दूसरे चक्र की काउंसलिंग के लिए शासन ने बीएससी नर्सिंग और एमएससी नर्सिंग के लिए योग्यता परसेंटाइल कम कर दी है। अनारक्षित और ईडब्ल्यूएस श्रेणी के लिए पचास फीसदी से घटाकर चालीस फीसदी यानी कि अस्सी अंक और एससी एसटी ओबीसी के लिए चालीस फीसदी से घटाकर तीस प्रतिशत यानी कि साठ अंक तक घटाए जाने का निर्णय लिया गया है। ऐसे में अब संशोधित कटाफ जारी की जाएगी। इससे अब इससे अब उन अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में शामिल होने का अवसर मिलने का रास्ता साफ हो गया जिनकी मेरिट कम होने के कारण अर्हता पूरी न, नहीं कर पाए थे, तो उनके लिए सुनहरा मौका आ गया है। अगली अपडेट है राज्य विश्वविद्यालय को लेकर। राज्य विश्वविद्यालय की विषम सेमेस्टर की परीक्षाएं दिसंबर के चौथे सप्ताह से शुरू होंगी। परीक्षा समिति की बैठक में निर्णय लिया गया है। सामूहिक नकल सहित कई अन्य महत्वपूर्ण मुद्दों पर भी चर्चा की गई है। अगली खबर adharcard को लेकर है। adharcard को लेकर आज के समाचार पत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है। वयस्कों के लिए adharcard बनवाना अब मुश्किल होगा। क्यों होगा मुश्किल? मैं आपको बताना चाहता हूं कि वयस्कों का आधार बनवाना अब ज़्यादा मुश्किल होगा। पासपोर्ट की तरह कड़ी जांच पड़ताल और सत्यापन के बाद ही आधार बन पाएगा। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण आधार बनाने की प्रक्रिया में बदलाव करने जा रहा है।
आधार के बढ़ते महत्व और दुरुपयोग की आशंका को देखते हुए वयस्क नागरिकों के आधार नामांकन के नियमों में बदलाव किया गया। 18 वर्ष से नीचे की उम्र वालों के आधार नामांकन व अपडेशन की प्रक्रिया में कोई बदलाव नहीं किया गया है। तो अब जांच पड़ताल के बाद ही adharcard बनेगा। खास बात यह है कि 18 वर्ष से ज़्यादा उम्र के लोगों के आधार की प्रक्रिया कठिन है। पासपोर्ट की तरह वेरिफिकेशन का सिस्टम भी बनाने की तैयारी है। राज्य स्तर पर U I D A I नामित करेगा कि नोडल अधिकारी कौन होगा। जिलों में डीएम द्वारा नामित अधिकारी तहसीलों से सत्यापित कराएंगे। 18 वर्ष से कम के उम्र वालों के रजिस्ट्रेशन व अपग्रेडेशन, अपग्रेडेशन में कोई बदलाव नहीं किया गया है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कई महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगली अपडेट है अंबेडकर विश्वविद्यालय को लेकर। अंबेडकर विश्वविद्यालय में शुरू होगा 4 वर्षीय बीए और बीएड पाठ्यक्रम। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद ने पहले चरण के लिए दी मंजूरी। अगली खबर अग्निवीर को लेकर है। जैसा कि आपको मालूम होगा कि फिजिकल की प्रक्रिया चल रही है। फिजिकल के दौरान ही लोगों को इस बात की आशंका कि आखिरकार ऐसा क्यों किया जा रहा है। देखिए, अग्निवीर भर्ती कितनी अच्छी है और कितनी बुरी है आप लोगों को मालूम होगा। इस प्रक्रिया के अंतर्गत क्या हो रहा है इसके बारे में मैं नहीं बता सकता, लेकिन इतना मैं कह सकता हूँ कि 1600 में, में मात्र 150 का चयन किया जा रहा है, 200 का चयन किया जा रहा है, जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है। तो इस तरह से करना कितना उचित है ईश्वर जाने। और मैं आपको बता दूं, कहीं-कहीं ऐसा भी देखा गया है कि 2000 में केवल, अ, 100 का चयन किया गया है। तो ऐसा क्यों किया जा रहा है, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अग्निवीर भर्ती आपको कितनी अच्छी लगती है, अग्निवीर भर्ती से किस तरह का माहौल है, अग्निवीर भर्ती के तहत अभ्यर्थियों में, प्रतियोगी छात्रों में किस तरह से खुशी की लहर है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अब बात करेंगे न्यूजीलैंड वर्सेस इंडिया, कौन खेलेगा अच्छा। मैं आपको बताना चाहता हूँ 11 प्लेयर चुनना रहता है, तब आपकी Dream team बनती है। और आपको यह भी मालूम होना चाहिए कि आज 28 करोड़ रुपए प्राइज है, 28 करोड़ रुपए। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है 28 करोड़। मैं आपको बता दूं आज जो मैच है वो 28 करोड़ का है और फर्स्ट प्राइज वालों को मिलेगा 1.5 करोड़ रुपए। 1.5 करोड़ रुपए कम नहीं होते दोस्तों, मैं आपको बता दूं 1.5 करोड़ रुपए कम नहीं होते हैं। अगर आपके पास ज्ञान है, आप अच्छा खेलते हैं तो आपको 1.5 करोड़ रुपए मिलेगा। यानी कि फर्स्ट रैंक वाले को 1.5 करोड़, सेकंड रैंक वाले को 35 लाख, थर्ड रैंक वाले को 10 लाख। इसी तरह से आप देखिए यहाँ पर अगर आप 50 लाख रैंक तक आते हैं तो आपका 49 रुपया वापस हो जाएगा, यानी कि 49 रुपया लगाएंगे वह आपका रिटर्न हो जाता है। अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं, इस ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं, टेलीग्राम पर चले जाइए, वहाँ पर लिंक दूंगा, आपको कूपन कोड यूज करना पड़ेगा, दो सौ रुपये आपको मिल जाएगा। खेलिए, अगर आपके पास ज्ञान है, नहीं ज्ञान है तो मत खेलिए, क्योंकि इसमें वित्तीय जोखिम, जब आपको कुछ जानकारी नहीं, अंडब्बू लगाएंगे तो आप हार जाएंगे। अनाउंस तक आप वेट करिए, क्योंकि बाद में इसे एडिट भी करना पड़ता है। अब मैं कितना जीता हूं, आपके जहन में एक सवाल होगा तो मैं आपको दिखा देता हूं। आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो लिखा हुआ है तीन सौ रुपये हूँ और यहाँ पर चार सौ रुपये जीता हूँ, लगाया था एक सौ पच्चीस और लगाया था दो सौ चवालीस। यहाँ पर देख सकते हैं कुल मिलाकर यहाँ पर पचास लोग थे, फर्स्ट रैंक मेरा आया था, उनचास रुपये लगाया था, जीता था बारह सौ रुपये। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुल मिलाकर पच्चीस लोग थे, दो सौ निन्यानवे रुपये लगाया था, पंद्रह सौ रुपये जीता था। यहाँ पर आपके पास, आप अपने स्क्रीन पर साथ देख सकते हैं, सेकंड रैंक आया था, अगर फर्स्ट रैंक आया होता तो दो हज़ार रुपये मिल गए होते। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छः सौ रुपये जीता हूँ, फर्स्ट रैंक है, दो सौ तीस रुपये लगाया था, तीन लोग इसमें थे। यहाँ पर देखिए कितना टीम मेरे द्वारा लगाया गया था, मात्र मैं तेरह पॉइंट से हारा था, दो सौ सात सौ तिरसठ पॉइंट मैं पाया था और सात सौ सतहत्तर पॉइंट फर्स्ट रैंक का था। आप अनुमान लगा सकते हैं कि पंद्रह लाख रुपए मुझे मिलने वाले थे, लेकिन थोड़ी चूक से मुझे नहीं मिला। लेकिन अब तक मेरी इनकम बहुत हो चुकी है, मैं पर डे दो हज़ार से तीन हज़ार तक कमा लेता हूँ। आप अपनी स्क्रीन पर देखिए, ड्रीम इलेवन की मैं बात कर रहा हूँ। लेकिन मैं फिर कहूँगा, अगर आपके पास ज्ञान है, जानकारी है तभी खेले, पहले सीखें उसके बाद खेले। मैं आपको टीम बता दे रहा हूँ, सात से आठ प्लेयर मैं आपको बताऊंगा, उसे आपको ले लेना। तीन प्लेयर अपने दिमाग से आपको लेना है। पहला प्लेयर होगा कन्वे, दूसरा होगा के विलियम्स, तीसरा होगा यश यादव, चौथा होगा एसलेयर, पांचवा होगा हार्दिक पांड्या, छठवां होगा साउथी और सातवां होगा ए सिंह। और जो प्लेयर बच रहे हैं उसे अपने मन से आपको लेना, अपने दिमाग से लेना। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि सेम टीम हो जाएगा तो कोई नहीं जीतेगा, इसलिए कुछ अपने दिमाग का उपयोग करना है। और जो मैं बता रहा हूँ इसमें सब चलेंगे, आप देखिएगा बहुत अच्छा पॉइंट इन लोगों से आपको मिलेगा। आगे आपकी किस्मत। तो मैं पर डे आपको बताऊंगा कि Dream team कैसे लगाते हैं, Dream team कैसे बनाएं। अगली अपडेट है जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर। दोस्तों जूनियर शिक्षक भर्ती अभी पूरी होने वाली नहीं है, अभी वक्त लगेगा, बहुत अभी विवाद है। और मैं आपको बता दूं, जो जानकारी मुझे प्राप्त हुई कि जियो इस महीने में जारी होने की संभावना नहीं, जियो दिसंबर माह में जारी होगा। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर सेलेक्ट करें। जय हिंद, भारत, नमस्कार।